Hello friends, welcome to my YouTube channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं टॉपिक जिसका नाम है the Paradise Lost book second की समरी के बारे में। इससे पहले हमने बुक फर्स्ट की समरी को पढ़ लिया है एंड इसके साथ ही इंट्रोडक्शन की जो बातें थी वो भी हमने पढ़ ली हैं। अगर आपको MA previous year English literature paper first, second, third कोई भी पेपर से रिलेटेड कोई भी टॉपिक पढ़ना है तो आप नई शुरुआत यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर MA previous year English literature के नाम से एक प्लेलिस्ट बनाई गई है। अगर आप उस प्लेलिस्ट को खोलते हो तो आपको हर एक टॉपिक आपको वहाँ पर मिल जाएगा। एंड इसके साथ ही अगर आपको कोई भी डाउट होता है, आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हो तो टेलीग्राम पर नई शुरुआत के नाम से एक ग्रुप बनाया गया है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ पर अपने जो भी डाउट्स वगैरह होते हैं वो पूछ सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक द Paradise Lost. तो ये हम बुक सेकंड की जो समरी है उसके बारे में पढ़ेंगे। बुक फर्स्ट की समरी में हमने ये देखा था कि किस तरीके से एक एंजल जिसका नाम पहले लूसीफर था, उस वो क्या करता है, वो भगवान का विरोध करता है, भगवान के अगेंस्ट जाता है, जिसके कारण भगवान ने उसे हेवन से निकालकर हेल में डाल दिया था। इसके साथ ही बहुत सारी और भी एंजल्स थी जिन्होंने लूसीफर के साथ मिलकर भगवान का विरोध किया था। तो भगवान ने उन सभी एंजल्स को हेवन से निकालकर हेल में डाल दिया था, जिसके कारण जितनी भी वो एंजल्स थी वो डेविल यानी कि शैतान में चेंज हो गई। और इसके साथ ही जो लूसीफर है उसका नाम भी चेंज हो गया था। हेल में उसका जो नाम है वो क्या पड़ गया था, सैटन। तो इस तरीके से जो बुक फर्स्ट है उसमें मेन क्या है कि सैटन के बारे में बताया है कि किस तरीके से उसने भगवान का विरोध किया, जिसके कारण वो हेवन से हेल में आ गया। उसके बाद ये क्या करता है कि ये वहाँ के जितने भी डेविल्स हैं हेल के, उन सभी को इकट्ठा करता है और वापस से एक रणनीति बनाता है कि हम फिर से भगवान का विरोध करेंगे। तो इतना जो था वो हमने बुक फर्स्ट की समरी में देखा है। आज हम बुक सेकंड की समरी करेंगे। इसमें बेसिकली क्या होता है कि ये जो सैटर्न होता है अब ये सभी को इकट्ठा करता है जितने भी डेविल्स होते हैं, और अब ये प्लानिंग करते हैं, सभी अपने अपने विचार देंगे कि हमें यानी कि भगवान के अगेंस्ट जाना चाहिए या फिर नहीं, हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं, इस तरीके से। उसके बाद क्या होता है कि जो सैटर्न होता है वो भगवान के द्वारा बनाई गई एक नई दुनिया जिसे हम अर्थ कहते हैं वहाँ पर जाएगा और ये सोचता है कि अर्थ पर जाकर जो भगवान ने ये क्रिएट किया है मैं इसे ख़राब कर दूँगा। तो ये जितनी भी बातें हैं ये आज हम बुक सेकंड की समरी में पढ़ेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। At the start of book second, Satan sits on his throne like a Middle Eastern potentate. तो जो सैटन है वो थ्रोन पर, गद्दी पर बैठा हुआ होता है और वो इस तरीके से बैठता है जैसे कि वो मिडल ईस्टर्न पोटेंटेट का मीन्स होता है महाराजा, कि वो एक महाराजा की तरह बैठ जाता है। जितने भी डेविल्स हैं उन सभी का जो लीडर है वो कौन है, सैटन।
And address the assembled devils as to the course of action they should follow. इसके बाद अभी जितने भी डेविल वहाँ पर इकट्ठे हुए थे उन सभी को एड्रेस करते हुए बताता है अपने प्लान के बारे में जो कि अब इन्हें फॉलो करना है। Four of the devil speak. अब जितने भी डेविल्स खड़े होते हैं उनमें से चार जो डेविल्स होते हैं वो अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ बताते हैं, जिसमें से पहला है मोलोच, इसके बाद है बिलाइल, मैमन एंड बिजेबब। तो ये चार जो डेविल्स हैं वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू बताएंगे, जिसमें से जो बिजेबब है ये कौन है, बीइंग सैटन माउथपीस, ये तो सैटन का ही एक माउथपीस है। Each speaker offer a different attitude concerning a solution for their hellish predicament. Predicament की जगह आप सिचुएशन भी लिख सकते हो। अब ये जो चार डेविल्स हैं ये ऑफर करते हैं अलग-अलग एटीट्यूड, अपना अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू, जिससे कि जो हेलिशमेंट की सिचुएशन है उसका कोई सॉल्यूशन निकल सके। तो सबसे पहला जो डेविल है वो कौन है, मोलोच। अब ये जो मोलोक है ये क्या बताता है, propose open warfare on heaven. ये तो कहते हैं कि हमें हेवन के ऊपर फिर से वार कर देना चाहिए, फिर से अटैक कर देना चाहिए, ठीक है, ओपन वारफेयर करना चाहिए इस बार। लेकिन दूसरी तरफ जो बिलाइल है ये प्रपोज करता है दैट दे डू नथिंग, कि इन्हें कुछ भी नहीं करना चाहिए। Mammon argues that hell may not be so bad. तो यहाँ पर जो मैमन है ये क्या कहता है कि ये जो हेल है, ठीक है, ये जो नर्क है ये इतना भी बुरा नहीं है। That it can be liveable, कि हम यहाँ पर रह सकते हैं, इवन कंफर्टेबल, कि हम यहाँ पर अभी कंफर्टेबल हैं। If all the devil will work to improve it, अगर सभी डेविल मिलकर कोई काम करते हैं हेल में तो शायद हम हेल को भी अच्छा बना सकते हैं। ये इनकी थिंकिंग थी मैमन की। एंड बिजबब शैतान, शैतान, Satan mouthpiece argue that the only way to secure revenge on heaven is to corrupt God's newest creation man. यहाँ पर जो बिजेबब है इसका क्या थॉट था, इसने कहा कि हमें क्या करना चाहिए कि हमें जो भगवान से रिवेंज लेना है उसके लिए हम क्या करेंगे कि जो भगवान ने एक नया क्रिएशन किया है मैन को, हम उसे ही करप्ट कर देंगे। तो भगवान की जो क्रिएशन है उसको ही हम क्या करेंगे, ख़राब करेंगे। Beelzebub's plan carries the day. अब क्या होता है कि ये जो बिजेबब ने प्लान दिया है इसको फॉलो किया जाता है। And the Satan begins his journey up from hell. अब ये जो सैटन है ये क्या करता है, अपनी जर्नी को स्टार्ट कर देता है हेल से। At hell's gate he is confront by his daughter Sin. अब ये जो हेल है इसकी एक डॉटर होती है जिसका नाम क्या है, सिन। सबसे पहले जैसे ही ये हेल से बाहर आने के लिए करता है, स्टार्ट करता है अपनी जर्नी, तब पहला जो गेट है उस पर कौन होती है, इसकी डॉटर सिन। और बीइंग हुज अपर, यहाँ पर बॉडी लिख सकते हो टॉर्सो की जगह पर, whose upper body is that Of a beautiful woman, जिसका जो ऊपर का जो हिस्सा है, ऊपर की जो बॉडी है वो तो एक ब्यूटीफुल वुमेन की है, but whose lower body is serpent like, लेकिन जो नीचे की बॉडी है वो सरपेंट लाइक है। सरपेंट का मीन्स है स्नेक लाइक है। Across from Sin is her phantom, phantom like son Death. इसके बाद क्या होता है कि जैसे ही वो एक गेट को क्रॉस करता है तो बाद में वो किसके सामने आता है, अपने बेटे जिसका नाम क्या है, डेथ। तो इस तरीके से ये जो सैटन है इसकी जो डॉटर है इसका नाम आ जाएगा सिन और इसका जो बेटा है उसका नाम आ जाएगा डेथ। इसके बाद आगे है Satan pursues Sin to open the gate. तो जो सैटन है वो क्या करता है, अपनी डॉटर सिन को कहता है कि तुम गेट खोल दो, विच she does, जो कि वो कर देती है, गेट खोल देती है हेल का, जिसके थ्रू वो बाहर जा सके। But she can not close them again, लेकिन वो उसको वापस बंद नहीं करती है। Satan ventures forth into the realm of chaos and night, the companion that inhabit the voids that separate hell from heaven. अब क्या होता है कि जो सैटन है उसने अपनी जर्नी को स्टार्ट कर दिया है, वो नाइट में ही अराजकता वे में अपनी जो जर्नी है उसकी तरफ आगे बढ़ता ही जाता है। इसके साथ ही उसके जो कंपेनियंस होते हैं वो भी उसके साथ जाते हैं एंड इसके साथ ही वो हेल से हेवन की तरफ सेपरेट हो जाते हैं। From chaos Satan learns that earth is suspended from the heaven by a gold chain. तो यहाँ पर जो कायोस है इसके थ्रू सैटन को ये बात पता चलती है कि जो अर्थ है वो हेवन से एक गोल्ड चैन के थ्रू निकली हुई है, ठीक है, यानी कि वो हेवन से कनेक्ट है किसके थ्रू, एक गोल्ड चैन के थ्रू, बट ये हेवन से लटकी हुई है, ठीक है। And he immediately begins to make his way there. अब क्या करता है कि जो सैटन है वो क्या करेगा, अर्थ की तरफ जाने की अपनी जो जर्नी है उसे स्टार्ट कर देता है। As Satan create the path from hell to earth, Sin and Death follow him. अब जैसे ही जो सैटन है वो हेल से अर्थ की तरफ जा रहा होता है तभी इसके जो डॉटर एंड सन यानी कि सिन एंड डेथ है वो भी इसको फॉलो करते हैं। And constructing a broad, broad highway, और एक हाईवे तैयार कर लेते हैं जिसके द्वारा ये जितने भी बाकी के डेविल्स हैं वो भी हेल से अर्थ की तरफ आ सकें। तो ये जो समरी है ये है बुक सेकंड की। तो यहाँ पर एक शॉर्ट समरी है। Book second divide into two large section, कि जो बुक सेकंड है उसमें दो सेक्शन है। The first is the debate among the devil concerning the proper course of action. तो फर्स्ट में तो क्या होता है कि वहाँ पर जो, अ, सैटन होता है वो थ्रोन पर बैठ जाता है महाराजे की तरह, और अब वो क्या करता है कि जितने भी डेविल्स होते हैं उन सभी के पॉइंट ऑफ व्यू जानने की कोशिश करता है। और यहाँ पर क्या होता है कि जितने भी डेविल्स होते हैं वो डिबेट करते हैं, अपने अपने व्यूज़ बताते हैं, जिसके द्वारा वो पूरी एक अच्छे तरीके से कोर्स ऑफ एक्शन यानी कि ये पूरी रणनीति बना सके कि अब उन्हें आगे क्या करना है। इसके बाद जो सेकंड सेक्शन है, deal with the Satan's voyage out of hell with sin and death. And इसके बाद जो सेकंड सेक्शन है उसके अंदर ये बताया गया है कि किस तरीके से जो सैटन की जर्नी है वो स्टार्ट होती है, वो हेल से निकल जाता है अर्थ की तरफ, और इसी के पीछे पीछे कौन आ जाते हैं, sin and death. The only extant allegory in Paradise Lost. तो यहाँ पर यानी कि एक एलिगरी का यूज़ किया गया है पैराडाइज लॉस्ट में सिन एंड डेथ के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपकी जो पैराडाइज लॉस्ट बुक सेकंड की समरी है, होपफुली आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट वगैरह होता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। So thank you friends for watching my video, thank you.